बागपत के बावली गांव में उस वक्त हड़कंप मच गया जब दिन निकलते ही दो बाइक सवार बदमाशों ने पैंसठ साल की महिला की गोली मारकर हत्या कर दी। मामला बड़ौत कोतवाली क्षेत्र के बावली गांव का है, जहां दो बाइक सवार बदमाशों ने सरेआम महिला की गोली मारकर हत्या कर दी और फरार हो गए। वहीं दिन निकलते ही सरेआम हत्या की वारदात के बाद गांव में हड़कंप मच गया।
मैं घर पर था जी दूसरी तरफ, तो वहाँ पर मुझे एक मिस्त्री आ भाग का, उन्होंने बताया कि तुम्हारी माँ जी का चोट लग गई। तो मैं भाग कर गया दुकान पर, देखा कि माँ जी के मुंह से और नाक से खून निकल रहा। मैं जाकर माँ जी मम्मी को बुला, फिर गाड़ी लेकर आया अपनी, तो मुझे पता लगा। तो जी मम्मी ने आया तो देखा कि चोट लग रही, तो मुँह पूछ रही थी, तो एक पड़ोस में आंटी है मेरी, तो उन्होंने आकर देखा कि वहाँ गोली का फोका पड़ा। तो जब देखा तो मुँह पर वो गोली लग रही थी।
अच्छा, कोई रंजिश है क्या बेटा तुम्हारी?
रंजिश किसी के साथ नहीं है जी।
तो किसी पर शक है?
नहीं जी, शक भी नहीं जी किसी।
पता लगा कौन हमलावर कैसे आए थे?
पड़ोसी ने बताया जी एक बाइक सवार पर दो आदमी थे, वे आए, उन्होंने गोली मारी और फरार हो गए।
ये दुकान पे बैठी थी?
हाँ जी, दुकान पर लेट रही थी, खटोला ले रखा सी आराम से, तो वहाँ लोटी पे कोई मार कर गया, ये पता नहीं कौन था।
जानकारी के अनुसार गांव के ही कपिल नाम के एक युवक ने एक दिन पहले ही जान से मारने की धमकी दी थी। वहीं हत्या की सूचना मिलते ही पुलिस महकमे में हड़कंप मच गया। आनन फानन में पुलिस के तमाम अधिकारी मौके पर पहुंचे और शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज जांच में जुट गए।
राजेश देवी नाम की महिला की उम्र उसकी पैंसठ साल है और ये बावली गांव की रहने वाली है। ये अपनी परचून की दुकान चलाती थी। दुकान पर सुबह बैठी थी तो आठ साढ़े आठ बजे दो बदमाशों ने जो बाइक से थे इनको गोली मारकर निकल गए। इनके परिजन इसको इनके सी एस सी बड़ौत में लाए थे, जहां डॉक्टर्स ने इनको मृत घोषित कर दिया और शव को पंचायतनामा भर करके पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया। इनके परिजन तहरीर दे रहे हैं, मुकदमा लिखा जा रहा है और अभियुक्तों को ट्रेस करने का प्रयास किया जा रहा है।
कोई नामजद वगैरह किया गया?
अभी तो तहरीर ले लिख रहे हैं लोग, तहरीर जैसा देते हैं उसके अनुसार कार्रवाई करेंगे।
Thank you.
फिलहाल पुलिस जल्द ही इस घटना का खुलासा करने का आश्वासन दे रही है, लेकिन सरेआम हुई इस वारदात के बाद कानून व्यवस्था पर एक बार फिर कई गंभीर सवाल खड़े हो गए। पंजाब केसरी टीवी के लिए बागपत से विवेक कौशिक की रिपोर्ट।